तो स्वागत है आपका आर्ती की कहानी में तो चलिए आपको आर्ती के परिवार से मिलवाते हैं नमस्ति दोस्तों मैं हूँ आर्ती और ये है मेरे पती देव ओम प्रकाश जी ये मेरा प्यारा सा बेटा गोलू है खलो दोस्तों मैं हूँ गोलू तो आज से आप लोग देखेंगे मेरी कहानी यानि की आरती की कहानी तो आईए मैं आप सभी को अपना घर दिखाती हूँ तो दोस्तों ये है मेरा प्यारा सा घर जहां मैं अपने परिवार के साथ रहती हूँ यहाँ पर मेरा किछन है जहाँ पर मैं खाना पकाती हूँ यहाँ घर के पीछे है हमारा बात रूम और यहाँ पर मैंने प्यारे प्यारे फूलूगा रखे हैं आईए दोस्तों मैं आपको अपने घर के जानवरों से मिलवाती हूँ कि मुमी मुमी आप रुकिए मैं मिलवाता हूँ जांवरों से दोस्तों ये है अमारी प्यारी सी गाए धन्नो अरे धन्नो और लो बोलो है और ये हैं हमारी प्यारी सी भैस और हमारी भेंड से तो मिल लीजिए मैं मैं आइए दोस्तों शुरू करते हैं आर्ति की कहानी पार्ट वन अरे गोलू बेटा मैं जा रहा हूं जानवरों के लिए खाना लेने तुम भी चलोगे मेरे साथ अहां पापा मैं भी चलूंगा आपके साथ अर को तो बड़ा ही मजा आता है आपके कंधे बेट के गोलू बेटा कहीं गिर मत जाना कंधे पर से पकड़के रखो अच्छे से मम्मी अब टेंशन क्यों ले रहे हो पापा बड़े स्ट्रॉंग है मुझे समाल लेंगे अच्छे से लिए पापा चलते हैं चलो गोलू और उस के पापा जा रहे हैं चारा लेने पापा यहां पर तो बड़ी धूप है किसने का ता मेरे साथ आने को खुद ही आए हो तुम अरे गोलू बेटा जल्दी से नीचे उतरो मैं जल्दी जानवरों कर ले चारा ले लेता हूं फिर घर चलते हैं ठीक है पापा अभी उतरता हू चलो मैं जल्दी जल्दी चारा लेकर घर चलता हूं अरे गोलू बेटा मैंने बहुत सारा चारा ले लिया है चलो आप घर चलते हैं ठीक है पापा मैं अभी आया अरे आरती हम लोग आ गए चारा लेकर अरे ठीक है फिर आप जल्दी से जाकर जानवरों को चारा डाल दीज यह मैं तब तक खाना लगाती हूं मेरी प्यारी धन्नों खाना खाले आप रोम प्रकार जी अपनी जानवरों को खाना खिला रहे हैं अब आप जल्दी आये मैंने दरी भी चा दिया खाना खाने के लिए अब भी ओता हूं आप रारती सब के लिए खाना लगा रही है मम्मी मम्मी आपने आज कौन सी सब्जी बनाई है अरे गोलु बेटा मैंने तुम्हारी पसंद की भिंडी बनाई है म मम्मी मेड वड़े पसंद ए सब्भी है जल्दी से देका के जिए के जैंघ और Filipa बनाई के . आरती ने सभी को खाना दे दिया है चलो अन पुर्णा माता को धन्याबाद करके खाना शिरू करते हैं तो यहाँ पर सभी लोग खाना खा रहे हैं अरे गोलू बेटा तुम तो सिरफ सब्जी खा रहे हो रोटी भी तो खाओ अरे मम्मी मुझे तो बिंडी अच्छी लगती है रोटी आप खालो ये नहीं पेटा सिरफ सब्सी खाने से पेट नहीं भरेगा रोटी भी खाओ ठीक है मम्मी खा लेता हूँ रोटी भी तभी ने खाना खा लिया है अरे आज का भूजन तो बड़ा ही स्वादिश था चाचोलो मैं सब की थालियां धोने के लिए ले जाती हूँ अलो मैं बरतन मातना शुरू करती हूँ चलो जब तक मुम्मी बरतन धो रही है तब तक मैं ये चटाई अंदर रख देता हूँ चलो इसे मैंने तहतो कर लिया अब अंदर ले जाकर रख देता हूँ चलो मैंने रख दी मैंने बरतन तो माज लिए अभी सेरे सोई में रख देती हूँ कि दोस्तों यही था हमारा आर्ति की कहानी का पार्ट वान मैं आश्रा करती हूँ कि आपनों को अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक शेयर कोमेंट करना ना भूलिए गा और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए गा यहले कर दे दोस्तों इसकान बतरा चे़के लिखन मैंट आर्ट रहे होगाद से जाएग है तो